I welcome you all my dear student to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले स्टूडेंट Unit one, ठीक है स्टूडेंट, Communication. Communication का मतलब क्या होता है? बातचीत करना। ये आपकी जो ट्रेजर ऑफ इंग्लिश करके जो बुक है स्टूडेंट एट्थ क्लास की, उसका पहला यूनिट है ये, ठीक है ना। देखो क्या कुछ यहाँ पर दिया हुआ है, बहुत ही अच्छी स्टोरी, आपको पढ़ने में काफी मजा आएगा स्टूडेंट। देखो क्या है, language is the most important means of communication. Language क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट मींस मतलब माध्यम है, Communication मतलब बातचीत करने का, ठीक है। अगर आपको लैंग्वेज नहीं आ रही है, है ना, तब आप किसी से कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। दोनों इंसान को एक ही लैंग्वेज आनी चाहिए, तभी वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है ना। Beginning from the age of sign, age of sign का मतलब वो जमाना था जब चिन्ह बनाकर हम क्या करते थे, शुरुआत की थी इन लैंग्वेज की, है ना। बिगिनिंग ऑफ साइन लैंग्वेज, ठीक है। लैंग्वेज की शुरुआत कैसे हुई थी? चित्र बनाकर पहले के जमाने में, या कुछ साइन बनाकर, ठीक है ना। The world has become, the world has come a long way in terms of evolution of language. ये जो दुनिया है student has come a long way, उसने काफी लंबा समय तय किया इस दुनिया ने, in terms of the evolution of language. अगर हम लैंग्वेज के बदलाव की बात करें, इवोल्यूशन मतलब बदलाव की बात की, आज जिस फॉर्म में हमें भाषा मिली है, ये भाषा की शुरुआत कब से हुई थी? कोई चिन्ह बनाकर इस भाषा की शुरुआत की थी, चिन्ह बनाकर हमने अपने विचारों को आदान प्रदान करने की कोशिश की थी, ठीक है। तो अपोलोजीज करके एक चैप्टर स्टूडेंट, इस चैप्टर में क्या है स्टूडेंट, बहुत ही आसान है। ये एक फारसी लड़का है स्टूडेंट, है ना, जो नीदरलैंड चला जाता है पढ़ने के लिए, ठीक है ना। लेकिन अब ये तो पर्शियन बॉय है, ईरा, ईरानियन बॉय है, इसलिए ईरान में कौन सी भाषा बोली जाती? पर्शियन भाषा, फारसी भाषा बोली जाती, ठीक है। और यहाँ ये जो पढ़ने गया, ये कौन सी जगह स्टूडेंट? ये है एम्स्टर्डम। एम्स्टर्डम क्या है? कैपिटल है नीदरलैंड की, और वहां पर भाषा बोली जाती है डच। तो काफी समय से ये वहां पर गया है, छह महीने लगभग हो गए, सिक्स मंथ्स, लेकिन ये अभी भी डच भाषा नहीं सीख पाया है और इसलिए उसे कुछ दिक्कत आ रही है। देखो क्या दिक्कत यहाँ पर आ रही है, वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में, ठीक है। देख लेते हैं स्टूडेंट क्या कुछ है। Language became a became a major problem. Language क्या बन गई? एक बहुत बड़ी मुख्य प्रॉब्लम बन गई for an Iranian boy in another country. Iranian boy के लिए, इस बॉय के लिए कहां पर? दूसरी कंट्री में, अनादर कंट्री में, ठीक है ना। देखो क्या है, they closed in on him. अब क्या दिक्कत है वो समझ में आ जाएगा आपको। They closed in on him, वे उसके करीब आए। कौन करीब आए? ये दो बॉयज है और एक बीच में गर्ल है, ये उसके करीब आए, ठीक है ना। The boys and one girl, the boys मतलब ये दो लड़के थे और बीच में एक लड़की थी, गर्ल थी, है ना। साइलेंटली मेनासिंगली स्लो, साइलेंट मतलब चुपचाप उसके पास आए, मेनासिंगली स्लो मतलब बड़े स्लो तरीके से आए ताकि किसी को डरा दे, इस टाइप से वो स्लो आए, है ना, धीरे से आए डराते हुए उसे। With their hands deep inside the pockets of their jeans, उनके जो हाथ थे वो पॉकेट में थे उनके जीन्स के, ठीक है ना।
The girl spoke first, और ये जो गर्ल है उसने सबसे पहले कहा, क्या कहा? It was him, यही था वो। She pointed an accusing finger at the boy, उसने क्या किया, आरोप लगाती है, फिंगर दिखाई उस बॉय की तरफ और कहा, अक्यूजिंग फिंगर मतलब आरोप लगाते हुए फिंगर दिखाई और क्या कहा, यही था वो। ही किक्ड मी पर्पसली, उसने मुझे जानबूझ के किक किया मतलब धक्का दिया, ठीक है ना, पर्पसली I am sure, सच में। I may he made my me spill my lunch, उसने क्या किया, मुझसे मेरा लंच गिरवा दिया, all over the place and ran away leaving me to face the music, और वहां से भाग गया, एंड रैन अवे, वहां से भाग गया, लीविंग मी छोड़कर मुझे, to face the music, to face the music का मतलब होता है समस्याओं में छोड़कर, ठीक है ना, वो वहां से भाग गया, ठीक है ना। The boy stared at her, जो बॉय था, जो सिंगल लड़का था ईरानियन बॉय, वो उसकी तरफ घूर के देखा, स्टेयर्ड एट हर, है ना, उस लड़की की तरफ। His face a mask of fear and concentration, उसके चेहरे पर मास्क ऑफ फियर मतलब डर के कुछ भाव दिख रहे थे, एंड कंसंट्रेशन के भाव दिख रहे थे, मतलब बड़ी गंभीरता से समझने की कोशिश वो कर रहा था, कंसंट्रेट करने की कोशिश कर रहा था वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि ये तो डच भाषा जानता ही नहीं था, इसे फारसी भाषा आती थी, है ना, क्योंकि ईरान का रहने वाला था। He hadn't learned much Dutch, वो ज्यादा डच भाषा नहीं सीख पाया था। In the six months of his stay in Amsterdam, Amsterdam में छह महीने तक रुकने के बाद भी वो ज्यादा डच नहीं सीख पाया था। Despite the special language classes for foreign student in the afternoons, despite का मतलब होता है के बावजूद, किस चीज के बावजूद भी वो डच भाषा नहीं सीख पाया था। The special language classes for foreign student, जो फॉरेन स्टूडेंट है, बाहर के स्टूडेंट है, है ना, विदेशी बच्चे हैं, उनके लिए कुछ स्पेशल लैंग्वेज क्लासेस लगाई गई थी डच भाषा सिखाने के लिए इन द आफ्टरनून, दोपहर के टाइम में, उसके बावजूद भी वो ज्यादा डच नहीं सीख पाया था, ठीक है ना। His fists clenched and unclenched, fist का मतलब होता है मुट्ठी, उसकी जो मुट्ठियां थी वो क्लेंच मतलब बंद हो रही थी, खुलते जा रही थी नर्वसली, क्योंकि काफी नर्वस था, उसे समझ नहीं आ रहा था क्या कहूं, है ना। As he as he desperately searched fit words, fit का मतलब होता है प्रॉपर, क्योंकि वो डिस्परेटली मतलब पूरी ताकत के साथ, पूरी गंभीरता के साथ वो क्या कर रहा था, पूरी कोशिश के साथ कुछ अच्छे वर्ड्स तलाश करने की कोशिश कर रहा था अपनी बात समझाने के, लेकिन कुछ उसके मुंह से कुछ बातें ही नहीं निकल रही थी क्योंकि उसे डच भाषा तो आती नहीं थी। But all that came to him was a confused jumbled of Iranian phrases, लेकिन कोशिश करने के बाद भी all that came to him, उसके तरफ से जो निकली, जो बातें निकली, आवाज निकली, वॉज वो क्या थी, a confused jumbled of Iranian phrases. Phrases का मतलब है सेंटेंस, जो ईरानियन भाषा के सेंटेंस है वो बड़े कंफ्यूजिंग और जम्बल्ड मतलब बिखरे हुए शब्द उसके मुंह से निकल रहे थे, क्योंकि काफी घबराया हुआ भी वो था, उसे डर भी लग रहा था, ठीक है ना। ही बैक्ड अवे, और वो क्या हुआ, थोड़ा पीछे खसक गया, टू मूव बैक, वो पीछे हटा। His eyes darted around the empty school yard. Darted का मतलब होता है मूव सडनली और क्विकली, यानी इधर उधर नजर उसकी पड़ते जा रही थी। आईज डार्टेड मतलब इधर उधर देख रहा था वो, around the empty school yard, आसपास जो खाली स्कूल यार्ड था, है ना, स्कूल का जो मैदान था वहां आसपास वो देख रहा था। नोबडी वाज इन साइट, उसकी नजर में कोई नहीं आया। Not even the housekeeper, जो हाउसकीपर था वो भी उसे वहां पर कहीं दिखाई नहीं दे रहा था, ठीक है ना। समझ में आ रहा है ये सीन आपको, है ना, ये जो डायग्राम दिया हुआ है, ये जो चित्र दिया हुआ है, ठीक है ना। तो ड्राइंग को समझते हुए भी आप कोशिश कर सकते हैं चीजों को समझने की। लुक here you बुली, तुम इधर देखो, ये दबंग, बुली का मतलब होता है दबंग, मस्ती करने वाला इंसान। तुम इधर देखो, इधर देखो। The leader's words hit him like a lash. Leaders words मतलब जो दो लड़के थे उसमें से एक लीडर था, जो मेन लड़का था, है ना, उसको लीडर कहा है। उसके शब्द ने क्या किया, उसे हिट किया लाइक अ लैश, चाबुक के जैसा, ठीक है ना। टीजिंग द गर्ल, है, लड़कियों को छेड़ते हो, हम्म, come on come on apologies, चलो माफी मांगो, ऐसा करके वो बोल रहा है, ठीक है, उसे माफी मंगवाने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। इन जो दो बॉयज हैं आपको यहाँ पर दिख पा रहे होंगे स्टूडेंट, इनमें से एक जो है, दोनों में से कोई एक जिसको लीडर का है, जो मेन लड़का है, है ना, उसको लीडर कहा है, और वो क्या कर रहा है, उसे चमका रहा है इस ईरानियन बॉय को, है ना, धमका रहा है, और क्या बोल रहा है, हम्म, लड़कियों को छेड़ता है ना, ठीक है। टीजिंग द गर्ल, टीज का मतलब होता है किसी को छेड़ना, teasing the girl, hmm hmm, come on, चलो चलो, Apologise, माफी मांगो, ऐसा वो बोल रहा है। अब देखो यहाँ कुछ क्वेश्चन पूछा है, is the girl telling the truth और just creating trouble for the new boy. वो जो लड़की थी वो सही बोल रही थी क्या, क्या सच में उसे धक्का दिया था, या उस बेचारे जो ईरानियन बॉय था उसके लिए ट्रबल क्रिएट कर रही थी नए लड़के के लिए, मुश्किल में हो, है ना, समस्या खड़ी कर रही थी। आप खुद ही देख लीजिए आगे, आगे, है ना। होता है ना जनरली हमारे ग्रुप में कोई नया बच्चा आता है तो हम उसे क्या करते हैं, परेशान करने की कोशिश करते हैं, हो सकता है वो भी ऐसी कर रही हो, है ना। आगे देखो, the boy drew back, drew back मतलब वो लड़का पीछे हट गया। प्राउड, हम्म, घमंड, इतना घमंड, जैसे आप किसी को बोलो माफी मांगो तुमने गलती की है और वो माफी नहीं मांगता तो आप क्या बोलते हैं, ये घमंड दिखा रहा है, प्राउड कर रहा है बहुत ज्यादा। तो वही जो लीडर्स है, जो लीडर जिसको कहा गया एक लड़के को, वो क्या कर रहा है, प्राउड, हम्म, घमंड दिखा रहा है। द अदर बॉय स्नियर्ड, जो और ऐसा वो कहा, और दूसरा बॉय ने स्नियर्ड मतलब स्माइल देते हुए क्या दूसरे बॉय ने, है ना, समझ गए। टू प्राउड टू Apologise, इतना प्राउड कि माफी भी नहीं मांग सकते तुम, है ना। जैसे ये जो फ्रेज है ना टी डबल ओ टू और ये सिंगल वाला टू, इसका यूज कैसे करते हैं, जैसे कि मैंने बोला टू टायर्ड टू वॉक, इतना थका हुआ कि चल नहीं सकता, वही बात है यहाँ पर टू प्राउड टू Apologise, इतना घमंड कि माफी तक नहीं मांग सकते। प्राउड ऑफ व्हाट, किस चीज का घमंड है तुम्हें, यू पोटैटो, ऐसे चिढ़ाते हुए बोल रहे हैं यू पोटैटो, तुम्हें किस चीज का घमंड है, ऐसा उसको चिढ़ा रहे हैं, है ना, उसको चमका रहे हैं, ठीक है। आगे देखो, बहुत अच्छी स्टोरी है ना। आगे देखो, है ना। He kicked the gravel sending a hail of sharp pebbles flying at the boy. उसने क्या किया, ग्रेवल मतलब स्मॉल स्टोन्स जो होते हैं, छोटे स्मॉल स्टोन्स, उसे किक किया, पकड़ा, उसके तरफ फेंका। Sending a hail of sharp pebbles flying at the boy. जो शार्प मतलब होता है तेज नुकीले, हेल मतलब होता है बौछार, है ना, पेबल मतलब होता है कंकड़, तो जो नुकीले कंकड़ है उसको मुट्ठी में पकड़कर फ्लाइंग एट द बॉय, उस लड़के की तरफ उड़ाते हुए ऐसा फेंका उसने, ठीक है ना, ताकि वो कुछ बोले करके। The boy stared at the children, जो बॉय था ईरानियन बॉय, है ना, जिसे डच भाषा नहीं आती थी, फारसी भाषा आती थी, Persian language. The boy stared, वो घूरते हुए देखता रहा, एट द चिल्ड्रन, उन बच्चों की तरफ, दो लड़के और जो लड़कियां थी, है ना, एक गर्ल थी। बिविल्डर्ड, वेरी पजल्ड, बहुत कंफ्यूज था वो, है ना, और क्या कर रहा है, नो ही मर्मर्ड, नो, उसके जब वो पत्थर फेंकने लगे, जो ग्रेवल फेंकने लगे, बारीक बारीक स्टोन, तो क्या कह रहा है, बिविल्डर्ड, बहुत कंफ्यूज था, काफी पजल था, और क्या बोल रहा है, नो ही मर्मर्ड, मर्मर्ड मतलब होता है धीमी आवाज में कुछ कहना, उसको बोलते हैं मर्मर्ड। धीमी आवाज में वो कुछ कह रहा है, नो ही मर्मर्ड, नो, वो नो नो कहता चला जा रहा है, ऐसा मत करो करके, उससे ज्यादा कुछ आ नहीं रहा है बोलने में। अब क्या बोल रहा है, Apologise insisted the leader, insisted the leader, insisted का मतलब होता है जोर देकर कहना। जो लीडर था वो एक लड़का जिसको लीडर कहा गया, उसने जोर देकर कहा क्या, Apologise, माफी मांगो, है ना। Jabbing his finger under the boy's chin, jabbing का मतलब क्या होता है, देखो जैबिंग मतलब पुश विद पॉइंटेड ऑब्जेक्ट, किसी नुकीले चीज से वार करने को बोलते हैं jabbing. Jabbing his finger under the boy's chin, chin का मतलब होता है ठोडी, जो नीचे का जो ओठ होता है, ओठ के नीचे का जो निकला हुआ हिस्सा, हिस्सा होता है उसको चिन कहते हैं। उसके चिन पर एक उंगली से ऐसा हल्का सा उसके मारा उसने। कम ऑन अपोलॉजीज, चलो माफी मांगो। The boy's lips quivered, quivered, quivered का मतलब होता है थरथरा, उसके होंठ थरथरा रहे थे डर की वजह से उस लड़के की, ईरानियन बॉय के। Shielding his face with his hand he retreated further, अपने हाथों से अपने चेहरे को छुपाते हुए, बचाते हुए। शील्डिंग का मतलब होता है, शील्ड मतलब ढाल, है ना, ढाल की तरह अपने हाथों से अपने चेहरे को ऐसा बचाते हुए उसने क्या किया, ही रिट्रीटेड फर्दर, वो थोड़ा सा पीछे और हट गया, ठीक है ना। Apologies the girl echoed with a cruel smirk, जो लड़की थी उसने भी क्या किया, बड़े जोश से इकोड मतलब सेम बात कही, रिपीट किया उसी बात को, है ना, कि माफी मांगो करके, विद अ क्रूअल स्मर्क, एक खतरनाक मुस्कुराहट के साथ। स्मर्क का मतलब क्या होता है, एन, एक एन अनप्लीजेंट स्माइल, है ना, उसके साथ कहा तुम भी माफी मांगो। अपोलॉजीज और अपोलॉजीज माफी मांगो, और is it against your pride, माफी मांगना क्या तुम्हारे लिए क्या है, तुम्हारे सेल्फ रिस्पेक्ट के खिलाफ है क्या, तुम्हारे ईगो के खिलाफ है क्या? प्राइड का मतलब वही होता है, है ना, माफी नहीं मांग सकते ऐसा। The boy didn't answer, boy ने कोई आंसर नहीं दिया। स्पीक अप, Speak up, the leader struck the boy sharply on the shoulder. Speak up मतलब बोलो, जोर से बोलो भाई, माफी मांगो, है ना। The leader, जो लीडर था वो लड़का, स्ट्रक, स्ट्रक मतलब क्या होता है स्टूडेंट, स्ट्राइक की सेकंड फॉर्म, मतलब प्रहार किया, उसे धक्का दिया। The boy, उस बॉय को शार्पली तेजी से, ऑन the shoulder, उसके धक्के पे जोर से, उसके कंधे पे जोर से धक्का दे रहा है और बोल रहा है स्पीक अप, अरे बोलो भाई, है ना। अपोलॉजीज यानी माफी मांगो। साइलेंस, सन्नाटा छा गया थोड़ी देर के लिए। ये बोल रहे हैं माफी मांगो लेकिन वो शांत है। अपोलॉजीज, माफी मांगो, ऐसा बोल रहे हैं वो बार बार। <coughs> सॉरी, आगे देखो student, the boy didn't move, उस बच्चे को समझ ही नहीं आ रहा था शायद, इसलिए वो the boy didn't move, वो हिला तक नहीं बॉय, है ना। The next blow landed on his nose, अगला जो घूसा पड़ा उसे बुक्का लगा, है ना, ब्लो लैंडेड, वो कहाँ पड़ा, ऑन his nose, उसके नाक पर मारा उन्होंने। It stung like a thousand needles, और ये बुक्का जो उसके नाक पर पड़ा जो है ना, प्रहार जो किया उन्होंने, वो स्टंग मतलब स्टिंग की सेकंड फॉर्म है स्टंग, वो उसे चुभा लाइक अ थाउजेंड नीडल, जैसे कि कोई हजारों सुइयां उसे चुभो दी गई होगी, इतने जोर से उसके नाक पर प्रहार किया उन्होंने। फॉर अ मोमेंट, थोड़ी देर के लिए तो he thought the would cry, he thought he would cry, थोड़ी देर के लिए तो उसे लगा कि वो रो देगा, है ना, बट ही डिडंट, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, वो रोया नहीं। He wiped his face with the back of his sleeve, जो उसकी स्लीव थी, जो है ना कॉलर, यानी हाथों में जो अपने बाह होती है ना स्लीव, उससे क्या किया, अपने चेहरे को उसने पोछा। वाइप मतलब पोछा अपने फेस को with the back of his sleeves, है ना, स्लीव के पीछे ले हिस्से से, है ना। Anger burnt in him hot and explosive, उसके अंदर जो एंगर था वो क्या हो रहा था, बढ़ता चला रहा था, जा रहा था। Anger burnt in him hot and explosive, जो लड़के थे जो माफी मंगवा रहे थे और ये माफी मांग नहीं रहा था, तो उनके अंदर क्या हो रहा था, एंगर और बढ़ता जा रहा था, बहुत ज्यादा हॉट हो रहा था, एक्सप्लोसिव मतलब खतरनाक होता जा रहा था गुस्सा। That frightened him, जिसने उसे डरा दिया, जिसने उस ईरानियन बॉय को डरा दिया इन बच्चों के गुस्से ने, है ना, दो लड़कों के। Come on, one of them said, उनमें से दो जो लड़के थे बॉयज, उनमें से एक ने कहा come on, he is asking for it. Come on, one of them said, he is he is asking for it, ये इसके लिए कह रहे हैं, मतलब माफी मांगने के लिए कह रहे हैं। They fell on him pell mell, pell mell मतलब वेरी क्विकली, फेल ऑन का मतलब होता है अटैक, उन्होंने उस पर अटैक किया, है ना। पेल मेल मतलब बहुत ही क्विकली, है ना। Punching him with knotted fists, उसे पंच किया, नॉटेड फिस्ट्स मतलब बंधी हुई मुट्ठी से, है ना, फिस्ट मतलब मुट्ठी, नॉटेड मतलब बंधी हुई मुट्ठी से उस पर पंच किया, मारा उसे। Blows ran down on him left right left right, है ना, उसके ऊपर ब्लोज मतलब प्रहार होते जा रहे थे, कभी लेफ्ट साइड कभी राइट साइड, है ना। रैन डाउन मतलब एकदम बरसात के जैसे, है ना, बहुत तेजी से लगातार। Hold it, stop it, A voice cracked, cracked like a whip, है ना। देखो क्या हुआ, अब ये लोग मार रहे थे तो किसी ने देख लिया, किसी ने, है ना, किसने देखा पता नहीं। होल्ड इट, स्टॉप इट, रुको, इसे रोको, है ना, रुक जाओ थोड़ी देर के लिए। A voice cracked like a whip, एक तेज आवाज सुनाई हुई। व्हिप मतलब चाबुक की जो आवाज आती है ना, व्हिप, है ना, वैसी, है ना। इमीडिएट पावरफुल इंपैक्ट को बोलते हैं क्रैक्ड लाइक अ व्हिप, एकदम पावरफुल आवाज सुनाई दी। Strong hands grabbed the children by their collars, जो मजबूत हाथ थे उन्होंने क्या किया, ग्रैब मतलब पकड़ लिया, है ना, मजबूती से पकड़ लिया, उसको बोलते हैं ग्रैब, ठीक है ना। देखो आगे फिर क्या हुआ स्टूडेंट, देखो ग्रैब मतलब पकड़ लिया किसी बच्चे, किसी अगले लड़के ने आकर के उनके कॉलर को और वहाँ से हटाया कि वो एक बच्चे को मार रहे थे, है ना, अकेला देख करके। The children by their collar, उनके कॉलर से लेकर पकड़ लिया चिल्ड्रन को, उन बॉयज को, एंड पुल्ड देम अवे, और उन्हें दूर खींच लिया, है ना, दूर खींच लिया। दे स्टूड देयर, वे वहाँ खड़े थे, शिफ्टिंग अनकंफर्टेबली, अनकंफर्टेबल तरीके से वहाँ खड़े थे, avoiding the eyes of the tall boy in the blue and yellow sweat shirt, है ना, ब्लू और येलो कलर की स्वेट शर्ट पहना हुआ था उस बॉय ने, तो उससे वो नजरें भी नहीं मिला, मिला पा रहे थे जो दो लड़के उसे मार रहे थे, है ना। Avoiding the eyes of the tall boy, है ना, टॉल बॉय था, काफी टॉल था, काफी, है ना, ताकतवर था वो, ठीक है ना, इसलिए उसके सामने ये लोग ज्यादा हिम्मत नहीं दिखा पा रहे थे। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, the tall boy was in sweat shirt, कैसी स्वेट शर्ट थी उसकी, यहाँ पर देखो ब्लू एंड येलो, है ना, तो आपने बी आंसर आप टिक कर सकते हैं। आगे देखो व्हाट्स गोइंग ऑन हियर, वो वो पूछ रहा है। थंडर्ड जैन वैन डे मेयर, क्या नाम है उसका, जैन वैन डे मेयर करके एक लड़का है, है ना, captain of the school football team, school की जो फुटबॉल टीम का कैप्टन था वो स्टूडेंट, है ना। थंडर्ड मतलब गरजते हुए उन्होंने, उसने कहा, है ना, गरजते हुए, गर्जना भरते हुए, व्हाट्स गोइंग ऑन हियर, यहाँ क्या चल रहा है भाई। Why have you picked on him, उस तुमने इसे यहाँ पर क्यों लेकर आया हो। पिक्ड ऑन का मतलब होता है रौब जमाना, बुली करना, है ना, तुम इसे क्यों परेशान कर रहे हो, इस पर क्यों रौब जमा रहे हो। All of you, this is not the way to settle an argument, all of you, सही, why have you picked on him all of you, तुम इस पर क्यों रोब जमा रहे हो तुम सबके सब, है ना। This is not the way to settle an argument, ये कोई तरीका नहीं किसी आर्ग्यूमेंट को सेटल करने का, है ना, किसी समस्या को सुलझाने का, ठीक है, ऐसा वो कह रहा है। आगे देखो इस पेज में, why not for God's sake, why not, क्यों नहीं, भगवान के लिए क्यों नहीं, because the boys, boys voice rose, है ना, बिकॉज क्योंकि जो बॉयज थे उनकी वॉइस निकल रही है, वो क्या कह रहे हैं, because I not no apologies, है ना, why not for God's sake, why not, because the boy's voice rose, because I not know apologies, I no understand apologies, I speak little Dutch, very little Dutch, please forgive. देखो <clears throat> आगे देख लेते समझ में आ जाएगा आपको। Why not मतलब क्यों नहीं, फॉर गॉड्स सेक क्यों नहीं। Because, because the boy's voice rose, because I not know apologies, मैं नहीं जानता Apologise का मतलब क्या होता है, ठीक है। I no understand apologies, I speak little Dutch, very little Dutch, please forgive. एक मिनट, यहाँ से कुछ गड़बड़ हुआ क्या? ओ, यहाँ पर लिखा हुआ है स्टूडेंट वो सेंटेंस। अगला, हाँ अगला जो पेज है मैं एक्चुअली देख नहीं पाया था, है ना। यहाँ से आपको कहाँ जाना है, नीचे आर्ग्यूमेंट के बाद यहाँ से पढ़ना है, ठीक है। कंफ्यूज था वो, समझ नहीं पाया था, ओके कोई बात नहीं। He looked sharply at the leader, उन्होंने साफ तरीके से जो लीडर था उसके तरफ देखा, जो टॉल बॉय आया था ना, जो फुटबॉल टीम का लीडर है ना। Why were you thrashing him, तुम इसे क्यों मार रहे थे? Why were you thrashing him, उसे क्यों बीटिंग कर रहे थे, क्यों पीट रहे थे? He, he, uh, stirred the hef-, hefty boy, है ना। स्टटर्ड का मतलब होता है, स्टटर्ड मतलब हकलाने लगा। जो हेफ्टी बॉय था, बिग एंड हैवी बॉय, है ना, जो लीडर जिसको कह रहे थे वो भी हकलाने लगा। He, he, uh, doesn't want to apologise, ये, ये माफी नहीं मांगना चाहता, ऐसा वो कह रहा है। You see cried the girl, तुमने देखा वो लड़की भी चिल्लाते हुए कह रही है, ही हिट मी हार्ड, उसने मुझे जोर से धक्का दिया था। The least he can do is apologies but he will not. सबसे छोटी छोटी से the least he can do, उसके बदले में सबसे छोटी छोटी चीज वो ये कर क्या कर सकता है, is Apologise. अब वो सिर्फ माफी तो मांग सकता है ना कम से कम, the least he can do is apologies, कम से कम वो माफी तो मांग सकता है, बट he will not, लेकिन वो माफी तो नहीं मांग रहा है, माफी नहीं मांगेगा वो, ऐसा कर रही है। The tall lad, lad मतलब boy, turned to the Iranian boy, Iranian boy की तरफ वो झुक मुड़ा, looking at him with dark serious eyes, dark serious eye मतलब बड़ी गंभीरता से उसकी तरफ देखा और क्या कह रहा है, come on boy he said kindly, बड़े काइंडली तरीके से जो फुटबॉल टीम का जो लीडर था, है ना, उसने कहा come on boy reach out a hand and apologies, अपने हाथ बाहर निकालो और माफी मांगो, ठीक है ना। The boy didn't move, लेकिन तब भी वो जो ईरानियन बॉय था वो हिला तक नहीं, है ना। He stood there anxious, he stood there anxious and tense, his brows knitted. वो वहां पर क्या था, the boy didn't move, वो हिला तक नहीं, वहां पर वो बेचैन होकर खड़ा था, एंड टेंस बड़ा स्ट्रिक्ट तरीके से खड़ा था, his ब्रोज मतलब आईब्रोज, है ना, नीटेड, नीटेड मतलब ज्वाइन क्लोजली टुगेदर। जब उसे माफी मांगने कहा गया तो उसकी जो आईब्रो थी वो क्या हो रही थी, आपस में मिल रही थी, ज्वाइन हो रही थी, है ना। कई बार हम करते हैं ना, कुछ समझ में नहीं आता तो आंखों पर जोर देते तो हमारी आईब्रो कैसी होती, ज्वाइन होने लगती है ना। His lips क्वेवर्ड, क्विवर्ड का मतलब होता है कांपना, उसके होंठ भी कांपने लग रहे थे। Come on urged Jan van de Meer, जो जैन वैन डी मेयर जो फुटबॉल कोच का, फुटबॉल कोच है वो लड़का, वो क्या बोला, कम ऑन, अरे मांगो तो, अर्ज मतलब विनती किया उन्होंने, उसने।
Be a sport apologies to these wild cats. Be a sport का मतलब क्या होता है? अरे थोड़े से उदार बन जाओ। बी ए स्पॉट मतलब थोड़े से उदार बन के क्या करो, अपॉलॉजीज माफी मांग लो, किससे, टू दीज वाइल्ड कैट्स, है ना, इन बुरे बच्चों से। वाइल्ड कैट्स बोल के उन्हें कुछ, है ना, गलत चीज बोल रहा है, इन शैतानों से माफी मांग लो, ऐसा कहने का मतलब था, नहीं तो तुझे बहुत मारेंगे बाद में भी, ऐसा। The dark eyes of the Iranian boy filled with misery. Misery का मतलब होता है पेन, है ना, या सफरिंग। जो डार्क आईज थी ईरानियन बॉय की, है ना, ईरानियन बॉय की भी जो आंखें थी वो डार्क थी, वो क्या भरी, पेन और दर्द से क्या हो गई, भर गई। ही स्वेलोड हार्ड, और उस फीलिंग्स को उसने बड़े मुश्किल से दबा के रखा हुआ था, ठीक है ना। Come on boy why don't you, जो लीडर है वो कह रहा है, है ना, लीडर का मतलब यहाँ पर कोच, कोच फुटबॉल टीम का कोच है, वो लड़का उससे कह रहा है come on boy why don't you, तुम माफी क्यों नहीं मांग, मांग रहे हो, ठीक है ना। A dry sob broke from the boy's lips, no no. Dry sob का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? सॉब का मतलब होता है सिसकियां लेना, है? इस टाइप से जो सिसकियां लेते रोते रोते टाइम, है ना, रोते तो नहीं लेकिन सिसकते नहीं लगते हैं, तो ड्राई सॉब मतलब वो सिसक रहा था। ड्राई सॉब क्यों कहा है, आंसू नहीं निकल रहे थे उसके पास, सिसक रहा था, रो नहीं रहा था, है ना, इसलिए बोला है सिसकियां भर रहा था। Broke from the boy's lips, उसके ओठों से निकल रही थी नो नो, और वो नहीं नहीं ऐसा कह रहा था। अब आगे क्वेश्चन पूछा गया है, why do you think the boy is not apologizing, आपको क्यों लगता है कि वो लड़का माफी नहीं मांग रहा था, क्यों नहीं मांग रहा था, क्या लगता है आपको? आगे देखो क्या, अब वो क्या कह रहा है, ईरानियन बॉय क्या कह रहा है, why not for God's sake why not. अब वो जो फुटबॉल कोच है वो क्या कह रहा है, क्यों नहीं मांग रहे भगवान के लिए, क्यों नहीं, क्यों नहीं मांग रहे माफी। तब अब ईरानियन बॉय क्या बोल रहा है, देखो अब वो क्या कह रहा है, because the boy's voice rose. अब वो उस जो बॉयज है ईरानियन बॉय, उसकी आवाज तेज निकल रही, because, because I not know apologies, मैं नहीं जानता अपॉलॉजीज का मतलब क्या होता है, आई नो अंडरस्टैंड अपॉलॉजीज, मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या है ये अपॉलॉजीज, क्योंकि डच भाषा में कहा गया ये सब, है ना। आई स्पीक लिटिल डच, मुझे बहुत ही कम डच आती है, वेरी लिटिल डच, ये डच भाषा बहुत, बहुत ही कम आती, प्लीज फॉरगिव, मुझे माफ कर दो, ऐसा उसने कहा। तो कितनी समस्या झेलनी पड़ी, उसे समझ में आ जाता कि अपॉलॉजीज का मतलब क्या होता है तो तुरंत माफी मांग लेता और इतना उसे दिक्कत नहीं झेलनी पड़ती। तो सिग्रुन श्रीवास्तव ने ये चैप्टर लिखा हुआ है, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक करना और कमेंट करके मुझे बताना कि और आप क्या चाहते हैं। Thank you very much my dear.